नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं ट्वेल्थ ऑफ जनवरी 2024 के बारे में। 12 जनवरी 2024 का ये दिन आप सभी के जीवन में क्या कुछ लेकर के आ रहा है, आज के दिन में कैसे आप अपने दिन की एनर्जी को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, कैसे अपने काम को आसान बना सकते हैं और कैसे अपने भाग्य को अपने लिए बहुत ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आज आपसे मिस ना हो जाए। शुक्रवार का दिन है और बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव दिन है क्योंकि अमावस्या का दिन निकल चुका है, नए मून की शुरुआत हो चुकी है और नई चीज़ों की तरफ आगे बढ़ने के लिए हमने कोशिश शुरू कर दी है। तो आज नई चीज़ों की तरफ जब भी हम बढ़ते हैं तो सबसे पहले ज़रूरत पड़ती है हमें अपने भाग्य को अच्छा करने की, और आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा है कि आप अपने भाग्य को अपने लिए फेवरेबल बना सकते हैं। अगर आपके जीवन में काम रुक रहे हैं, आपको किस्मत का साथ, भाग्य का साथ नहीं मिल रहा और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, तो आज इन उपायों से आपको आपके भाग्य का साथ ज़रूर मिलता हुआ नजर आएगा। आज के दिन में दो तीन चीज़ें नोट कर लीजिए जो आपको ज़रूर करनी है। पहली चीज़, किसी भी बड़े और बुजुर्ग का अपमान नहीं करना है आज के दिन में, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। कोशिश करिएगा कि सबको आप आदर सम्मान दें, मान सम्मान दें और सबसे जितनी ब्लेसिंग्स ले सकते हैं जरूर लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, आज अगर कोशिश कर पाएं किसी ब्राह्मण को भोजन करा दें या किसी छोटी कन्या को कुछ खाने के लिए दे दें या उनके मन की कोई इच्छा पूरी कर दें, तो वो भी आप जरूर कर लीजिएगा, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज अपने घर में बच्चों के लिए कुछ अच्छा करने की कोशिश करें, बच्चों को बिल्कुल भी आप किसी तरह का नुकसान ना पहुंचाएं, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा, ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज का दिन लर्निंग के लिए बहुत अच्छा है, कुछ सीखने के लिए बहुत अच्छा है, कुछ नया करने के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन दिखाई देता है। तो डेफिनेटली आप सभी के पास मौका है आज कुछ न कुछ नया सीखने की कोशिश ज़रूर करने का। आज के दिन में आप सभी के पास एक और चीज़ यहाँ पर आप कर सकते हैं। आज अगर शादी नहीं हो रही है, शादी के लिए कोशिश करना चाहते हैं तो आज का दिन बहुत अच्छा है। नए प्रपोजल्स को देखने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। और इसी के साथ साथ आप सभी के पास मौका है कि आप अपने प्यार का इजहार भी अगर आप चाहें तो कर सकते हैं, आपको अच्छे परिणाम जरूर देखने को मिल जाएंगे।
आज के दिन में सबसे पहले एंजल नंबर कौन सा है जो आपके लिए बेहद खास रहेगा, आज के एनर्जीज को बनाने के लिए कौन सा एंजल नंबर आपको यूज करना है, नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज का एंजल नंबर रहेगा five five one one six six। बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ज्यादा पॉजिटिव नंबर है और आज के दिन में ये नंबर आपके लिए काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट देता हुआ नजर आएगा। जब भी आप इस नंबर को रिकॉल करते हैं, आप कोशिश करिए कि उस चीज को याद करें जिस चीज में आपको अपने भाग्य की सबसे ज्यादा जरूरत है। कोई काम जो रुका हुआ है, जो बन नहीं पा रहा, उसके बारे में सोचिएगा, आपके काम के बनने के चांसेस काफी ज्यादा बनना शुरू हो जाएंगे। अब बात करते हैं आज के दिन में गोल्डन विश टाइम कौन सा रहेगा, एक ऐसा समय जो आपके लिए बेहद खास समय होता है। आज के दिन में गोल्डन विश टाइम में अगर हम बात करें तो दोपहर तीन बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के चार बजकर पंद्रह minute, three fifteen to four fifteen का समय बहुत ज्यादा खास समय है। इस समय में आप कोई भी जरूरी काम करें, आपको अच्छे परिणाम जरूर देखने को मिल जाएंगे। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए डेफिनेटली अच्छी रिजल्ट लेकर के आ रहा है। कुछ मांगलिक आयोजन हो सकते हैं, प्रॉपर्टी खरीदने की कोशिश कर सकते हैं, किसी तरह के लीगल चक्रों में उलझे हैं तो वो भी खत्म हो सकते हैं। इस तरह के योग यहां पर बन रहे हैं। आज के दिन में आप सभी कोशिश करिए कि अपने आने वाले साल को पूरी तरह से पहले ही प्लान करके चलें और हर एक चीज को अच्छे से करने की कोशिश करें। आप सभी को अच्छे परिणाम जरूर देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सी राशि, नंबर और अल्फाबेट के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। राशियों में बात करें तो मिथुन राशि, कन्या राशि, तुला राशि, मकर राशि और मीन राशि के लिए समय बेहद खास यहां पर दिखाई देता है। नंबर्स में बात कर ली जाए तो नंबर दो, नंबर तीन, नंबर पांच और नंबर सात के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में देखा जाए तो अल्फाबेट्स में A, I, M, N, Q, S, V और जेड आप सभी के लिए आज का ये दिन काफी ज्यादा अच्छा जाता हुआ नजर आएगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में क्या रहेगा आज का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वैदिक वर्ड जो आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा खास रहेगा, क्योंकि आज के दिन में इस वैदिक वर्ड से आप अपनी कई सारी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। आपको पूरी कॉन्फिडेंस के साथ, पूरी कोशिश के साथ बोलना है आई क्लेम, मतलब कि मैं ऐसा करता हूं। मतलब इसको किस सेंस में बोलना है वो समझिए। देखिए, हर एक वर्ड की अपनी एक इंपॉर्टेंस होती है और एक वैदिक वर्ड मतलब कि एक ऐसा शब्द जो आपके कामों को बनाता है। आप सभी को क्या करना है, जैसे मैंने कहा आज का दिन भाग्य को अपनी तरफ मोड़ने का दिन है, तो भाग्य को, यूनिवर्स को ये बताना है कि मुझे ये चाहिए, आई क्लेम फॉर दैट.
वो जो चीज़ है वो क्या है वो आप अपने मन में सोचिए। जैसे कि मुझे नया मकान खरीदना है and I claim for the new house, मेरा ये काम अटक रहा है, मेरा ये काम पूरा होना चाहिए, I claim for that work. तो I claim के बाद आपको वो काम अपने दिमाग में सोचना है जो काम आप पूरा करना चाहते हैं। एंड उम्मीद करूंगा कि जब आप ये काम सोचेंगे तो डेफिनेटली वो काम आपका पूरा होता हुआ नजर आएगा और आपको अच्छे रिजल्ट ज़रूर मिलते हुए नजर आएंगे। तो इसीलिए आज का ये वैदिक वर्ड आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा खास होने वाला है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के अफर्मेशन के बारे में। कौन सा अफर्मेशन आपके लिए आज काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा? आज के दिन में आपको बहुत सिंपल अफर्मेशन का इस्तेमाल करना है। I am a luck magnet, ये आपको बोलना है। I am a luck magnet, मतलब कि आप खुद ही अपने आप में एक लक का बन काम करना शुरू कर दें तो चीज़ें आपके साथ ऑटोमेटिकली अट्रैक्ट होना, कनेक्ट होना शुरू कर देगी। तो आपको बोलना है I am a luck magnet. उम्मीद करता हूं कि जब आप ये बात बोलेंगे तब आप उस चीज़ को, उस एनर्जी को फील कर पाएंगे और साथ ही साथ उस चीज़ को अट्रैक्ट करने की कोशिश करिएगा जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब लास्ट में बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के वैदिक Remedies के बारे में, कौन-कौन से उपाय आपको करने हैं जो आपके लिए बेहद खास रहेंगे। उससे पहले अगर आप मुंबई में हैं और मुझसे मिलना चाहते हैं तो 12 टू 16, 12 तारीख से लेकर के 16 तारीख तक के बीच में आप मुझसे मिल सकते हैं, अपनी कुंडली का एनालिसिस करवा सकते हैं और अपने बारे में जानने की कोशिश ज़रूर कर सकते हैं। इसके लिए डिटेल्स आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है स्क्रीन पर। उम्मीद करूंगा कि आप सभी WhatsApp पर मैसेज कर देंगे और अपनी इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग आपको अपॉइंटमेंट मिल जाएगा। अब बात करते हैं वैदिक Remedies में आपको सबसे पहले कौन सा उपाय करना है। आज के दिन में केसर का टीका अपने माथे पर जरूर लगाइएगा और केसर के साथ अगर आप कुमकुम मिला दें तो वो भी आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। आज किसी भी तरह से अपने आप को अशुद्ध मत रखिए, मतलब कि आज ऐसा ना हो कि आप स्नान ना करें। आज अपने आसपास थोड़ा सा खुशनुमा माहौल बना के रखिए, डियो परफ्यूम या कुछ भी खुशबूदार चीज़ें यूज़ करिए, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। कोई भी कलर अगर आज आप यूज़ करना चाहते हैं तो आज ब्लू कलर का इस्तेमाल ज़रूर करिएगा। ब्लू कलर आज आपकी एनर्जीज को बढ़ाएगा, आपको पॉजिटिविटी देगा और आपके कामों को आसानी से बनाने में आपकी मदद करता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा आज के दिन में किसी भी विशेष कार्य से जब भी आप बाहर जाते हैं तो मेक श्योर कि आप कुछ मीठा खा करके जाएं, दही और चीनी खा करके जाएं, ये आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। उम्मीद करता हूं कि आप सभी छोटे-छोटे से उपाय करेंगे और अपने इस दिन को और ज़्यादा अच्छा बनाने की कोशिश ज़रूर कर देंगे। इसके अलावा अगर कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी परेशानी है, कोई चीज़ नहीं समझ आ रही या फिर कोई चीज़ आपको प्रॉब्लम कर, क्रिएट कर रही है, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।